हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का Bihar Adda247 के इस 6 बजे वाली क्लास में, जहां हम अपने सीजीएल मेंस की बिल्कुल अंतिम दौर की तैयारी पे लगे हुए हैं। जोरों शोरों से हम अपने पीवाईक्यूज के महाभंडार से बहुत ही सेलेक्टेड और बार-बार रिपीट होने वाले क्वेश्चंस की प्रैक्टिस को लगातार किए जा रहे हैं। तो आशा करती हूँ जितने भी क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं वो क्वेश्चंस आप इसी क्लास के अंदर यहीं पे याद करके ख़त्म कर लेते हैं, ताकि अब जो आप लोगों का आने वाला 23 तारीख का पेपर है, इस पेपर में आपको किसी भी तरीके की समस्याएं, दिक्कतें ना हो। ठीक है, तो जितने भी लोग हैं क्लास के अंदर जुड़ चुके हैं वो क्लास को और इंटरैक्टिव बनाने के लिए अपने सारे दोस्तों के साथ क्लास को फटाफट से शेयर कर दीजिए, ताकि जितना ज़्यादा इंटरैक्टिव हमारा ये पीवाईक्यू का सेशन होता है उस दौरान सिर्फ ना उस बच्चे का बल्कि आप लोगों के भी डाउट्स उन्हीं के सहारे क्लियर हो जाते हैं। बाकी किसी को किसी भी तरीके का डाउट हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। तो क्लास को ज़्यादा लंबा ना बढ़ाते हुए हम फटाफट से अपनी क्लास को आगे शुरू करते हैं ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आज कर सकें। तो चलिए, जो लोग पहली बार मेरे साथ जुड़ रहे हैं उन्हें मैं बता दूं, हमारी ये क्लास डेली शाम को 6 बजे होती है। तो मैं शालिनी, आपकी सब्जेक्ट साइंस एक्सपर्ट, हम इस क्लास को डेली इसी समय पर यही Bihar Adda247 के चैनल पे कंटिन्यू करते हैं। तो ऐसी और भी क्लासेस को पाने के लिए आप कल भी मेरे साथ शाम 6 बजे जुड़ सकते हैं। फिलहाल आज का पहला क्वेश्चन आपके बोर्ड के ऊपर ये रहा, जिसमें से पूछा जा रहा है कि बताइए पॉलीथीन निम्न में से किसका बहुलक है। पॉलीमराइजेशन, ये पॉल केमिस्ट्री के इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पार्ट है जिसको हम पॉलीमर्स के अंदर पढ़ते हैं। तो आपसे पूछा जा रहा है कि बताइए पॉलीथीन किसका बहुलक है, किसका पॉलीमर है। और ऑप्शन में आप लोगों को दिया हुआ है मीथेन, स्टायरीन, एसिटाइलिन और इथाइलिन। जल्दी से कमेंट करके मुझे आंसर्स बताएंगे कि बताइए पॉलीथीन इनमें से किसका, पॉलीथीन इनमें से किसका पॉलीमर है। तो यहाँ अगर आप लोगों से पॉलीथीन पूछा जाएगा तो ये पॉलीथीन जो है टॉयज बनाने के लिए, खिलौने बनाने के लिए, पाइपलाइन बनाने के लिए, कई सारी ऐसी चीज़ों में इस्तेमाल किया जाता है। और इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर होगा आपका इथीन या इथाइलिन। अगर आपको इथीन ऑप्शन के अंदर नहीं मिलता है, अगर आपको इथीन ऑप्शन के अंदर नहीं मिलता है तो वहीं आप ऑप्शन में इथाइलिन नहीं मिलता है तो आपको ऑप्शन में फिर इथीन मिलेगा।
ईथीन या इथाइलिन दोनों ही क्या है? ईथीन जनरली आपके ऑप्शन में इसलिए नहीं दिया होता क्योंकि पॉलीईथीन से तो पता ही चल रहा है कि ईथीन का होगा, इसीलिए एग्जामिनर इसको बहुत ही बढ़िया तरीके से आपके माइंड को चेंज करने के लिए या चेक करने के लिए वो इथीन की जगह क्या लिख देता है, इथाइलिन। ठीक है, very good evening Neha Sonal. चलिए अगला क्वेश्चन आप लोगों से पूछ रहा है, तो सिर्फ इथीन या पॉलीइथीन ही आपको नहीं पढ़ना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बार बार आप लोगों के कुछ और भी इंपॉर्टेंट बहुलक है जिनके बारे में हमसे पेपर में पूछा जाता है। जैसे आप लोगों का, आप लोगों ने अभी पढ़ा पॉलीथीन जो कि इथीन या इथाइलिन का बना होता है। दूसरा है आपका टेफ्लॉन। दूसरा कौन सा है आप लोगों का? टेफ्लॉन। ये टेफ्लॉन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि अगर आपसे पूछा जाएगा नॉन स्टिक के जो बर्तन होते हैं, जिन बर्तनों के ऊपर काले रंग की कोटिंग की हुई होती है, वो नॉन स्टिक के ऊपर के बर्तन के ऊपर वो जो काले रंग का एक पेंट किया हुआ है जिसकी वजह से हमारा खाना उसके ऊपर नहीं चिपक रहा है, हमारी सब्जी जलती नहीं है, फूकती नहीं है, भुनती नहीं है, तो वो आप लोगों की सब्जी खराब ना होने का कारण है उन बर्तनों के ऊपर लगा हुआ वो काले रंग की एक परत। और सवाल आपसे ये पूछा जाएगा कि वो काले रंग की परत किसकी है, तो वो काले रंग की परत होती है आपकी किसकी? वो काले रंग की परत होती है आपकी टेफ्लॉन की। और ये टेफ्लॉन किसका बहुलक है? ये भी एक बहुलक है। और अगर प्रश्न में पूछा जाएगा कि किसका बहुलक है तो आप बता देंगे ये किसका है, ये है टेट्राफ्लोरोइथीन का। ये किसका बहुलक है? टेट्राफ्लोरोइथीन। ठीक है, इसी तरीके से और भी है। पीवीसी आजकल बहुत ही कॉमन हो रहा है। ये पीवीसी की लंबी लंबी चादर, ये शीट के फॉर्म में भी आता है जिसको आप ज़मीन पे भी बिछा सकते हो, दीवारों पे भी आजकल लगाया जाता है, इसकी फॉल सीलिंग में बनती है। तो पीवीसी तो आजकल शहरों में बहुत ही ज़्यादा कॉमन हो चुका है। तो ये पीवीसी अगर आप देखेंगे, पीवीसी की फुल फॉर्म होती है पॉलीविनाइल क्लोराइड। पॉलीविनाइल क्लोराइड नाम से ही पता चल रहा है ये किसका बहुलक है, ये विनाइल क्लोराइड का बहुलक है। और इसे डिश एंटीना या रेनकोट, आजकल सावन का भी सीजन है, इसमें भी आप जो रेनकोट पहनते हैं वो भी किसका बना हुआ होता है, आपका इसी पीवीसी का बना हुआ होता है। ठीक है, चलिए अगला देखिए, आप लोगों का अगला सवाल कह रहा है कि बताइए इनमें से कौन सा, इनमें से कौन सा केमिकल मटेरियल, कौन सा रासायनिक पदार्थ है जो आपकी ओजोन परत को पतला कर रहा है। नाइट्रस ऑक्साइड यानी कि N two O, carbon dioxide यानी कि C O two, chlorofluorocarbon C F C L two या सल्फर डाइऑक्साइड एस ओ टू। जल्दी से बताएंगे इनमें से करेक्ट आंसर क्या है आपका। आपका nitrous oxide, N two O, carbon dioxide, C O two, chlorofluorocarbon, C F C L two. देखो शॉर्ट में सी एफ सी लिख देते हैं बट फॉर्मूला सी एफ सी नहीं है, फॉर्मूला इसका क्या है, सी एफ सी एल टू या फिर सल्फर डाइऑक्साइड एस ओ टू।
तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर होगा आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन CFCl2। जल्दी से बताइए सबसे पहला ओजोन होल कौन से कॉन्टिनेंट में देखा गया था? कमेंट करके बताएंगे सबसे पहला ओजोन होल, सबसे पहला ओजोन होल कौन से कॉन्टिनेंट में देखा गया था? सात महाद्वीप है, उन सातों महाद्वीप में से सबसे पहले ओजोन होल कौन से महाद्वीप में देखा गया था, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। तब तक देखिए आगे, चलिए यहाँ से देखिए तो आपकी ओजोन परत बनती कैसे है, ये ओजोन लेयर कैसे बनती है। जब आप इसका निर्माण देख लेंगे तो ये पतली क्यों होती जा रही है ये भी आप लोगों को धीरे धीरे समझ में आ जाएगा। तो बेसिकली होता क्या है, आपके एटमॉस्फेयर के अंदर, आपके एटमॉस्फेयर के अंदर बहुत सारी ऑक्सीजन है और वो ऑक्सीजन गैस के फॉर्म में अवेलेबल है, यानी कि O2 के फॉर्म में अवेलेबल है। कहने का मतलब है कि दो दो ऑक्सीजन हमेशा आपस में क्या होते हैं, जुड़े हुए रहते हैं। दो दो ऑक्सीजन हमेशा आपस में क्या होते हैं, जुड़े हुए रहते हैं। इस तरीके से ये आपके वायुमंडल के अंदर उपस्थित है। अब जैसे ही आपके वायुमंडल के अंदर सूर्य की किरणें प्रवेश करती हैं तो वो अपने साथ लाती हैं बहुत सारी पैराबैंगनी किरणें, यानी कि यूवी रेडिएशंस। और उन यूवी रेडिएशंस के पास बहुत ही हाई एनर्जी होती है, बहुत उच्च ऊर्जा होने के कारण जैसे ही वो इन ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स के ऊपर पड़ती है तो इनके बीच में मौजूद इस बॉन्ड को वो तोड़ देती हैं। अब जैसे ही इनके बीच का ये बंधन टूटता है तो ये वाला ऑक्सीजन अलग हो जाता है, तो ये वाला ऑक्सीजन आपका अलग हो जाता है और अलग होते ही इसके ऊपर आवेश आ जाता है, चार्ज आ जाता है, कौन सा, माइनस का। इसी तरीके से ये भी अलग हो जाएगा। अब आवेश आते ही आप लोगों को पता है कि कोई भी आवेश, चाहे वो पॉजिटिव हो, चाहे वो धनात्मक हो, चाहे वो नेगेटिव हो, कोई भी आते ही, चार्ज आते ही वो मॉलिक्यूल क्या हो जाता है, वो कम्प्लीटली अनस्टेबल हो जाता है, अस्थिर हो जाता है। अब स्थिरता पाने के लिए वो जाके जुड़ना चाहेगा किसी और के साथ। अब जैसे ही ये टूट गया तो टूटने के बाद इसके पास ऑप्शन क्या बचता है, ये ऑक्सीजन चला जाएगा इसके पास और यहाँ जाके जुड़ जाएगा, और ये चला जाएगा इसके पास और ये यहाँ जाके जुड़ जाएगा। और यहाँ जाके जुड़ने के बाद क्या होता है आप लोगों का, ये बना लेता है एक O3 का मॉलिक्यूल जो कि आपकी कहलाती है ओजोन परत। अब इस तरीके से तो आपकी ओजोन बन रही है। अब जब आप लोगों के रेफ्रिजरेटर में से, फ्रिज में से CFCl2 निकलती है, C F C L two निकलती है तो वहाँ पे होता क्या है, देखिए C F C L two निकल रही है। अब इसके अंदर भी कार्बन है, फ्लोरीन है, क्लोरीन है, तो जब इसके ऊपर यूवी रेडिएशंस पड़ती हैं, जब इसके ऊपर पैराबैंगनी किरणें पड़ती हैं, तो इसमें से भी क्या होता है, आपका क्लोरीन अलग हो जाता है। आपका क्लोरीन क्या होता है, वो अलग हो जाता है। और ये ऑक्सीजन जी ओ नेगेटिव था, अब ये इस ऑक्सीजन इस O2 के साथ जुड़ने की जगह आके जुड़ने की कोशिश करेगा किसके साथ, क्लोरीन के साथ बना लेगा और सी एल ओ। तो अब जब आपका ये ऑक्सीजन, जिस ऑक्सीजन को यहाँ जुड़ना चाहिए था, जब वो यहाँ जुड़ा ही नहीं तो O3 बना ही नहीं। वो यहाँ क्यों नहीं जुड़ा, क्योंकि वो जाके जुड़ गया था क्लोरीन के साथ। तो जब ये ऑक्सीजन के साथ जुड़ा ही नहीं तो O2 O3 में कन्वर्ट हुआ ही नहीं और आपकी ओजोन नहीं बन पाई। और जब वो बनेगी नहीं तो वो पतली रह जाएगी और इस तरीके से डिप्लीशन C F C L two की वजह से हो जाता है। अगले सवाल पे देखिए, अगला सवाल देखिए आप लोगों का क्या पूछ रहा है। फिर आप लोगों से पूछा जा रहा है, बताइए ह्यूमन के अंदर से, ह्यूमन के अंदर से मुख्य नाइट्रोजन अपशिष्ट पदार्थ कौन सा निकलता है। ऑप्शन में दिया है अमोनिया, यूरिया, यूरिक एसिड या फिर अमोनियम नाइट्रेट। जल्दी से कमेंट करके बताइए, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे कि बताइए ह्यूमन वेस्ट में से कौन सा नाइट्रोजनस वेस्ट निकलता है। और इसी के आधार पे आप मुझे कमेंट करके ये भी बताएंगे कि बताइए ह्यूमन बींग्स अमोनोटेलिक हैं, यूरियोटेलिक हैं, यूरिकोटेलिक हैं या कोई अलग ही टेलिक है। ठीक है, जल्दी से बताइए ह्यूमन बींग्स। तो देखिए मैंने आप लोगों से कहा था कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जितने भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके अंदर से अलग-अलग प्रकार का नाइट्रोजनस वेस्ट निकलता है। जैसे कि किसी के अंदर से अमोनिया निकलता है ज़्यादा, किसी के अंदर से यूरिया निकलता है और किसी के अंदर से यूरिक एसिड निकलता है, है ना। तो फिर आप लोगों को बताया गया था कि तीनों में अंतर क्या है। अमोनिया जो है वो बहुत ही ज़्यादा हाईली टॉक्सिक होता है, ये बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। और जबकि आपका यूरिक एसिड क्या है, यूरिक एसिड आपका बहुत ही वीक एसिड है, जिसकी वजह से ये क्या है, ये लीस्ट टॉक्सिक है। और जब ये बहुत ज़्यादा टॉक्सिक है और ये बहुत कम टॉक्सिक है तो यूरिया क्या है, यूरिया आपका बीच में आ जाता है, इसे कहा जाता है ये मॉडरेटली टॉक्सिक होता है, है ना। और इसी आधार पे मैंने बताया था कि जब यूरिया अमोनिया इतना ज़्यादा टॉक्सिक है तो इसको शरीर में से बाहर निकालने के लिए आपको इसमें मिलाना होगा बहुत सारा पानी। जैसे मान लो कोई भी चीज़ जब बहुत ज़्यादा जलन करती है हार्पिक ही अभी आप घर में हार्पिक से टॉयलेट साफ कीजिए, देखिए आपका जहाँ भी ये सुतरा उतरा उखड़ रहा होगा ना, वो सब जलने लगेगा, जलजलाने लगेगा। आप उसी हार्पिक में पानी मिला दो और फिर उससे अपना टॉयलेट चमकाओ एकदम चकाचक, आप देखिएगा तब आपके हाथ में जलन नहीं होगी। तो जब आप चाहते हो कि कोई चीज़ आपको नुकसान ना पहुंचाए, जलन ना करे, तो उसमें ढेर सारा पानी मिला दो। यहाँ भी यही है, अमोनिया को ऐसे शरीर से बाहर निकालोगे तो बहुत नुकसान करेगा क्योंकि टॉक्सिक है। तो इसमें क्या किया जाता है, इसमें बहुत सारा बहुत सारा क्या मिला देते हैं हम, पानी मिला देते हैं। और इतना सारा पानी होगा किसके पास, इतना सारा पानी जलीय जंतुओं के पास होगा। तो इसीलिए जलीय जंतुओं के अंदर यानी कि एक्वेटिक एनिमल जैसे कि फिश हो गए, एम्फीबियंस हो गए, फिश हो गए, एम्फीबियंस हो गए, आपकी मछलियां हो गई, आपके उभयचर हो गए, इन सब के अंदर से क्या निकलता है, अमोनिया निकलता है। ठीक है, हमारे अंदर से क्या निकलता है, ठाकुर क्या कह रहे हो मैम, मेरा कमेंट नहीं जा रहा है क्या? नहीं ठाकुर, आ रहा है आपका कमेंट। और जिनके अंदर से हमारे, हम ह्यूमन बींग्स के अंदर से क्या निकलता है, हमारे अंदर से क्या निकलता है, यूरिया निकलता है, जिसे बस थोड़ा सा ही पानी चाहिए होता है। तो ये यूरिया और पानी मिलके, ये यूरिया और पानी मिलके आपके बॉडी में क्या बना लेते हैं, यूरिन बना लेते हैं, मूत्र बनाते हैं, जो कि आपके शरीर से क्या होता है, बाहर आ जाता है। और यहाँ से बार बार मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, इस यूरिन से दो मेन क्वेश्चन है जो आप लोगों को याद रखने होते हैं। और वो दो मेन क्वेश्चन कौन से हैं कि अगर पूछा जाएगा यूरिन का कलर येलो क्यों है, तो आप बता देंगे किसकी वजह से है, यूरिन का कलर येलो है यूरोक्रोम की वजह से, यूरोक्रोम की वजह से। और अगर पूछा जाएगा कि इसमें से इतनी स्मेल क्यों आती है, इतनी बदबू क्यों आती है, तो आप बता देंगे कि यही यूरिन जब हमारे शरीर से बाहर आता है तो इसमें मौजूद ये यूरिया ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है और अमोनिया बना लेता है, जिसके कारण इसमें इतनी दुर्गंध आती है। ठीक है, चलिए, और लास्ट क्या था आपका, फिर उसके बाद आपका क्या है, चिड़िया। तो जितने भी मैमल्स हैं, हम ह्यूमन बींग्स क्या होते हैं, हम मैमल्स होते हैं, तो जितने भी स्तनधारी जानवर हैं उनके अंदर से यूरिया नामक नाइट्रोजनस यानी कि नाइट्रोजनकृत अपशिष्ट पदार्थ निकलता है। और पक्षी यानी कि चिड़ियाओं में से, चिड़िया में से क्या निकलता है, चिड़िया में से निकलता है यूरिक एसिड। और इसको निकलने के लिए क्या चाहिए होता है, बिल्कुल नाम मात्र पानी चाहिए होता है। इसको शरीर से बाहर निकालना है तो इसमें इतनी टॉक्सिसिटी नहीं है, बहुत ही थोड़ा सा पानी चाहिए होगा। और ये किसमें से निकलता है, ये ज़्यादातर देखा गया है पक्षियों के अंदर। तो अब आप देख सकते हैं इसी आधार पे, तो अगर ह्यूमन बींग्स की बात करें तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, हम ह्यूमन बींग्स के अंदर से क्या निकलता है, यूरिया निकलता है। और कौन सा अपशिष्ट पदार्थ निकल रहा है उसी के आधार पे जंतुओं, जीव जंतुओं को तीन नाम दिए गए हैं, अमोनोटेलिक जिनके अंदर से अमोनिया निकलता है, यूरिकोटेलिक, यूरियोटेलिक जिनके अंदर से क्या है, जिनके अंदर से आपका यूरिया निकलता है, और तीसरा यूरिकोटेलिक जिनके अंदर से आपका यूरिक एसिड निकलता है। ठीक है, एग्जाम्पल्स आपके यहाँ पे दिए हुए हैं। अमोनोटेलिक के अंदर सभी जलीय जंतु आ जाएंगे, जैसे कि आपके उभयचर, कीट और मछलियाँ। यूरियोटेलिक के अंदर आ जाएगा आपका क्या, एम्फीबियंस, कुछ एम्फीबियंस और मैमल्स, मेन आपको यही याद रखने हैं, स्तनधारी जानवर। और यूरिकोटेलिक में आ जाते हैं आपके रेप्टाइल्स यानी कि सरीसृप और चिड़िया पक्षी। अगला बताइए इनमें से एस्पिरिन क्या है, एस्पिरिन का केमिकल नेम क्या है? एस्पिरिन क्या होता है? ये एक तरीके की पेन किलर है, ये आपके एक पीड़ा हरी है, है ना, ये पीड़ा हरी इसको पदार्थ बोला जाता है, जो कि आपके सारे दुख दर्द आप लोगों से ले लेता है। जैसे कि आप लोग जो डिस्प्रिन खाते हैं, डिस्प्रिन की गोली या ब्रूफिन की जो गोली खाई जाती है उसके अंदर ये एस्पिरिन ही पाया जाता है। पर एस्पिरिन तो इसके घर का नाम है, आपसे पूछा जा रहा है इसका रासायनिक नाम, यानी कि इसके स्कूल का नाम, इसका वो नाम जो आधार कार्ड पे लिखा हुआ है वो कौन सा नाम है? Methoxy benzoic acid, methyl salicylate, acetyl salicylic acid या फिनाइल सैलिसिलेट। जल्दी से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर क्या होगा इसको? ऑप्शन नंबर सी यानी कि एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड। ठीक है, चलिए अगला सवाल बताइए। आपसे पूरा पूछा जा रहा है कि हमारे पर्यावरण में इन पैराबैंगनी किरणों को कौन अवशोषित कर लेता है? हमारे वातावरण में इन पैराबैंगनी किरणों को अवशोषित करने वाला आपका पदार्थ कौन सा है? ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, ओजोन है या हीलियम है? जल्दी से बताइए कौन एब्जॉर्ब करता है। चलिए इसके बारे में अभी हम थोड़ी देर पहले भी बात कर चुके थे, तब तक आप कमेंट करके बताइए। एक्सप्लेन मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ। हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following metal is used for manufacture of heating elements provided in electric iron? अगर आप लोगों ने घर में हीटर देखा हो या प्रेस के अंदर भी लगा हुआ होता है, एक एलिमेंट लगा हुआ होता है, तो वो पूछ रहे हैं कि बताइए उसके अंदर जो हीटिंग कॉइल है, जो हीटिंग कॉइल है जो गर्म होती है, जो लाल हो जाती है, वो इनमें से किसकी बनी हुई है? निकल की, क्रोमियम की, नाइक्रोम की या टंगस्टन की?
चलिए तो देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर होगा नाइक्रोम, जो कि एक तरीके का एलॉय है। और इसके अंदर क्या क्या प्रेजेंट होता है, देखो नाम से ही पता चल रहा है, नाइक्रोम में एन आई का मतलब क्या है, इसके अंदर क्या है, इसके अंदर निकल है, इसके अंदर क्या है, इसके अंदर निकल है। क्रोम से पता चल रहा है इसके अंदर क्रोमियम है, और इन्हीं दोनों के साथ साथ इसके अंदर प्रेजेंट है क्या, आयरन। और इन्हीं तीनों को मिला के एक एलॉय बनता है नाइक्रोम, जिससे हम सारे हीटिंग एलिमेंट्स बनाते हैं। वहीं अगर आपसे पूछा जाता बल्ब का फिलामेंट, बल्ब का जो फिलामेंट होता है, बल्ब का फिलामेंट क्या होता है, अब अगर आप लोगों ने बल्ब देखा हो इस तरीके से, तो इसी बल्ब के अंदर यहाँ पे इस तरीके की तार लगी हुई होती है। तो ये वाली जो तार है, ये वाली जो तार है, इसको बल्ब फिलामेंट बोला जाता है। और यदि पूछा जाएगा ये किसकी बनी होती है, तो आप बता देंगे टंगस्टन की। और टंगस्टन का सिंबल क्या होता है, डब्लू होता है, ध्यान रखिएगा टी नहीं होता है। टंगस्टन का सिंबल क्या होता है, टंगस्टन का सिंबल होता है टी। ठीक है, चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि बताइए आ, कौन सी कोल की यानी कि कोयले की ऐसी कौन सी वेराइटी है, कोयले की ऐसी कौन सी वेराइटी है जिसके अंदर ओरिजिनल प्लांट मटेरियल भी पाया जाता है। कार्बन परसेंटेज के हिसाब से आप बता सकते हैं। अभी मैं आपको सारी वैरायटी बताऊंगी कोयले की कौन कौन सी वैरायटी होती हैं। फिलहाल आप अभी ये वाला क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए और मुझे बताइए। नहीं, बी नहीं है इसका करेक्ट आंसर। अनिल कुमार जी कह रहे हैं इसका करेक्ट आंसर बी है, लिग्नाइट है, नहीं। ठाकुर प्रिंस कह रहे हैं एंथ्रासाइट है, नहीं। चलिए मैं ही बता देती हूँ। वेरी गुड, सोनल ने इसका सही जवाब दिया है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर होगा आपका पीट। पीट के अंदर अगर आप देखेंगे तो कोयले के अंदर कितना कार्बन परसेंट है उस आधार पे कोयले को चार अलग अलग प्रकार में बांटा गया है। ठीक है, चार अलग अलग प्रकार में बांटा गया है। सबसे अच्छा कोयला यानी कि सबसे ज़्यादा कार्बन जिसके अंदर पाया जाता है वो है आपका एंथ्रासाइट, जिसके अंदर चौरानवे से लेकर अट्ठानवे तक कार्बन होता है और इसे हाई क्वालिटी का, उच्चतम स्तर का, हाई क्वालिटी का बोला गया है। ठीक है, ये अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में ही है। अगर आप लोग ये जानना चाह रहे हैं कि मैम इसे याद कैसे रखेंगे, तो याद रखने के लिए आपको अल्फ़ाबेट ए बी सी डी पता है ना। सबसे पहले ए आता है तो सबसे अच्छी क्वालिटी का भी ए हो गया एंथ्रासाइट। ठीक है, उसके बाद आता है आपका बी, तो बी दूसरे नंबर पे क्या आ गया आपका बिट्यूमिनस। कोयला वोयला जो घर में अंगीठी में और आप लोग अपने चूल्हे वूल्हे में इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, जो आप अपने चूल्हे वूल्हे में इस्तेमाल करते हैं वो बिट्यूमिनस होता है। बी के बाद अल्फाबेटिकल ऑर्डर में आता है आपका एल यानी कि लिग्नाइट, जिसे ब्राउन कोल भी कहा जाता है। याद रखिएगा इसे और क्या कहा जाता है, कोयला काले रंग का होता है, पर क्योंकि इसके अंदर कार्बन कंटेंट कम है, उसके काले जो है, कालापन जो है वो कोयले की वजह से ही आता है। तो क्योंकि लिग्नाइट के अंदर आपका कार्बन काफ़ी कम है तो उसे ब्राउन कोल भी बोला जाता है, क्योंकि उसका कलर भी कुछ कुछ वैसा ही होता है। और सबसे घिसा पिटा पीट है, घिसा पिटा क्या है, सबसे घिसा पिटा, सबसे बेकार लोवेस्ट क्वालिटी का क्या होता है आपका पीट होता है। और यहीं पे आपके प्लांट मटेरियल के ट्रेसेस पाए जाते हैं, क्योंकि इसमें ठीक से आपकी डिकम्पोजिशन नहीं हुई होती है। अगला पूछा आपसे जा रहा है कि सबसे प्योर फॉर्म ऑफ आयरन यानी कि लोहे की सबसे शुद्धतम रूप, लोहे का सबसे शुद्धतम रूप कौन सा है, steel, cast iron, pig iron या रॉट आयरन। जल्दी से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। अभी हम इनके बारे में भी बात करते हैं कि क्या होती हैं steel, cast iron, pig iron और रॉट आयरन। तो लोहे की जो सबसे ज़्यादा प्योरेस्ट फॉर्म है वो किसे बताई गई है, वो रॉट आयरन को बताया गया है। वो किसको बताया गया है, रॉट आयरन को बताया गया है। आयरन से अगर आपको मुख्य रूप पे जो बातें याद रखनी है वो क्या क्या है, इसकी अगर आप परमाणु संख्या और इसका परमाणु द्रव्यमान यानी कि एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास नहीं भी याद रखते हैं तो भी चलेगा, तो भी चलेगा। मेन जो आप लोगों को याद रखना है कि हरी सब्जियों के अंदर, हरी सब्जी क्या, हरी सब्जी क्या आप लोग देखेंगे जितने भी आपके फल फ्रूट हैं हरी सब्जियों के अंदर तो होता ही है आयरन बहुत ज़्यादा, लेकिन आयरन पहचानने का सबसे आसान तरीका होता है आपका जो भी फल फ्रूट या जो भी सब्जी काटने पर ब्राउन होने लगे या काली पड़ने लगे, जैसे आपका बैंगन है काटते उसमें क्या होता है कालापन सा, वो ब्राउन होने लगता है। केला है काटते ही क्या होता है काला पड़ने लगता है। सेब है काटते ही क्या होगा काला पड़ने लगेगा। नाशपाती है काटते ही क्या होगा काला पड़ने लगेगा। तो जितने भी ऐसे फल हैं जो काटते ही काले होने लगते हैं या भूरे रंग के होने लगते हैं, उनके अंदर आयरन की मात्रा बहुत ही ज़्यादा अच्छे अमाउंट में पाई जाती है। ठीक है, ये आयरन अगर हम अपनी पृथ्वी की बात करें तो हमारे पृथ्वी में ऐसे फ्री आयरन घूमता फिरता नहीं मिलेगा, ये किसी न किसी के साथ जुड़ा हुआ होता है और किसी और तत्व के साथ जुड़ के ये अयस्क बनाता है और बनाता है। तो अगर हमारी भूपर पट्टी में देखा जाए, यानी कि अगर हमारे अर्थ क्रस्ट के अंदर देखा जाए तो हमें लोहा इन इन रूप में मिलता है। आपको हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लेमेनाइट और सिडेराइट, इन चार रूपों में लोहा मिलेगा। हेमेटाइट के अंदर ये लोहा जुड़ा हुआ होता है ऑक्सीजन ओ थ्री के साथ, जबकि मैग्नेटाइट और इसके अंदर सत्तर परसेंट लोहा होता है बस। ठीक है, मैग्नेटाइट के अंदर लोहे की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा आप देख सकते हैं एफ ई थ्री है और यहाँ पे बहत्तर परसेंट तक आयरन होता है। लेमेनाइट के अंदर ये ऑक्सीजन और कुछ बाउंड वाटर पानी के साथ जुड़ा हुआ होता है, यहाँ लोहे की मात्रा और कम है, मात्र साठ परसेंट है। और सीडेराइट में ये कार्बोनेट के साथ जुड़ा हुआ है जहाँ इसकी पचास से भी कम है परसेंटेज। तो मेन जो आपको याद रखने हैं वो इनके नाम याद रखने हैं कि आयरन और लोहे के अयस्क कौन कौन से हैं, वो कौन कौन से हैं आप लोगों के, आप लोगों का हेमेटाइट है, मैग्नेटाइट है, सिडेराइट है और लेमोनाइट है, ठीक है। चलिए बाकी अगर इसकी वैरायटी की बात करें और अगर लोहे की कमी आपके शरीर में हो जाती है तो उससे अनीमिया नाम की बीमारी होती है। अगर इसकी वैरायटी की आप बात करेंगे तो लोहे की ये कुछ वैरायटीज़ हैं। पहली वैरायटी आपकी पिग आयरन, जिसमें मात्र चार परसेंट कार्बन होता है। दूसरा है आपका कास्ट आयरन, जिसके अंदर तीन परसेंट आयरन होता है। इसे यूज़ किया जाता है, आपने देखा है जो रेलवे ट्रैक होते हैं, है ना, रेलवे ट्रैक जो होते हैं उनके ऊपर जो पूरी वो पट्टी बिछी हुई है जिसके ऊपर रेलगाड़ी चलती है, वो एक्सक्यूज मी इसी कास्ट आयरन की बनी होती है, ठीक है। लोहे के जो आप खंभे देखते हैं, बिजली के जो खंभे हैं, बिजली के जो खंभे हैं वो भी किसके बने हुए हैं, इसी कास्ट आयरन के बने हुए हैं। बाकी सबसे प्योर फॉर्म की बात की जाए तो लोहे की सबसे प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ आयरन किसे बोला गया है, रॉट आयरन को बोला गया है, जिसमें कार्बन बहुत ही कम है, सारा का सारा आपका आयरन ही है, कार्बन एक परसेंट से भी नीचे है, सिर्फ पॉइंट वन टू परसेंट से लेके point zero two five percent तक होता है। ये बहुत ही का, कार्बन कम होने के कारण ये बहुत ही ज़्यादा टफ होता है, इसमें मजबूती बहुत ज़्यादा होती है, इसमें स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। बाकी इन्हें क्या क्या बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, बोल्ट बनाने के लिए, सलाखें बनाने के लिए। देखो इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कि जेल की जो सलाखें हैं वो भी इसी की बनी होती है। और चौथी जो वैरायटी है वो है आपकी स्टील, जिसके अंदर आपका कार्बन काफ़ी सारा मिला हुआ होता है, ठीक है, जिससे आपके बर्तन वर्तन बनते हैं। अगला पूछा जा रहा है कि detergents use for cleaning clothes and utensils contain, बताइए डिटर्जेंट के अंदर कौन से लवण, कौन से सॉल्ट होते हैं, नाइट्रेट, बाइकार्बोनेट, सल्फोनेट या बिस्म्यूथेट्स। ये तो मैं ही पहली बार सुन रही हूँ। चलिए जल्दी से कमेंट करके बताएंगे इनमें से क्या पाया जाता है डिटर्जेंट्स के अंदर। वेरी गुड नेहा, नेहा ने सबसे पहले जवाब दिया है सल्फोनेट्स। नेहा ने सबसे पहले जवाब दिया है क्या, सल्फोनेट्स। नहीं सोडा बाइकार्बोनेट तो आपके आ, सोनल कह रही है बाइकार्बोनेट नहीं सोनल, बाइकार्बोनेट तो आपके हार्ड वाटर यानी कि खारे पानी के अंदर मौजूद होता है या वॉशिंग सोडा के अंदर होता है, ठीक है। डिटर्जेंट्स के अंदर डिटर्जेंट जो है वो अल्मोनियम सल्फोनेट्स होते हैं, वो क्या है आपके अल्मोनियम सल्फोनेट्स होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, option number C, option number C sulphonates. चलिए अगला बताइए, ह्यूमन बींग्स के अंदर, हमारे मानव शरीर के अंदर कुल हड्डियों की संख्या कितनी है, कमेंट करके बताएंगे बच्चों के अंदर कितनी होती है।
बच्चों के अंदर कितनी होती है? फिलहाल यहाँ पे वयस्क की बात की जा रही है। जब सवाल में वयस्क और बच्चा ना दिया हो तो हम वयस्क ही मान के चलते हैं, एक एडल्ट ही मान के चलते हैं और एक एडल्ट की बॉडी में आपको बताना है कितनी हड्डियाँ होती हैं, जिनमें से एक एक हड्डी में आप लोगों को ऑलरेडी यहाँ पे यूट्यूब पे ही गिनवा चुकी हूँ। ठीक है, चलिए कितनी हड्डियाँ होती हैं? नहीं, दीपक कुमार कह रहे हैं बच्चे के अंदर 306 हड्डियाँ होती हैं। नहीं दीपक, बड़ों के अंदर 206 हड्डी होती है और बच्चों के अंदर 300 हड्डी होती है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 206। ठीक है, और बच्चों के अंदर यहाँ ऑप्शन में दिया ही नहीं था। अगर शिशु की बात की जाएगी तो शिशु के अंदर होती हैं 300। चलिए, और अगर बोन्स की स्टडी की बात करोगे तो बोन्स की स्टडी यानी कि इसके अध्ययन को कहा जाता है ऑस्टियोलॉजी। बोन्स की स्टडी को क्या कहा जाता है? बोन्स की स्टडी को कहा जाता है ऑस्टियोलॉजी। ऑर्थोलॉजी होती है इनके जॉइंट्स की स्टडी। अगला बताइए, बाइल जूस कहाँ से निकलता है? पित्तरस कहाँ से निकलता है? आपके पित्ताशय से, आपके यकृत से, पित्ताशय से, पित्ताशय से या आपके यकृत से, बाइल डक्ट पित्त वाहिका से या इनक्रियाज अग्नाशय से। बताइए आपका बाइल जूस कहाँ से बनता है? इस बाइल जूस का काम होता है आपके वसा को पचाना या फिर आपके भोजन को क्षारीय करना। <coughs> चलिए करेक्ट आंसर क्या होगा? ये कहाँ से बनता है? ये बनता है आपके लिवर से। बाइल जूस कहाँ बनता है आपका? बाइल जूस के अंदर आप लोगों को तीन बातें याद रखनी होती हैं कि अगर आपसे पूछा जाएगा कि ये बाइल जूस बनता कहाँ पे है, अगर आपसे पूछा जाएगा कि ये बाइल जूस यानी कि पित्तरस बनता कहाँ पे है, तो आप बता देंगे इसका निर्माण कहाँ पे होता है। इसका निर्माण होता है आपके यकृत में यानी कि लिवर में। ठीक है, अगर पूछा जाएगा कि ये स्टोर कहाँ पे होता है, जितना भी एक्स्ट्रा है उसे इकट्ठा कहाँ पे करके कहाँ पे करके रखेंगे, तो आप क्या बता देंगे, ये जाके इकट्ठा हो जाता है किसके अंदर? गॉल ब्लेडर के अंदर यानी कि पित्ताशय के अंदर, जिसे आप आम भाषा में पित्त की थैली भी बोल देते हैं। और अगर पूछा जाएगा कि फिर ये अपना पाचन कार्य कहाँ पे करता है, यानी कि वसा को पचाने का काम कहाँ पे करता है, तो आप बता देंगे ये वसा को पचाने का काम कहाँ करता है? छोटी आंत के अंदर। छोटी आंत का जो बिल्कुल शुरुआती हिस्सा होता है जिसे डिओडिनम कहा जाता है, जिसे डिओडिनम कहा जाता है, वहां पे जाके ये डाइजेशन को करता है। और डाइजेशन में भी क्या करता है? इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट यानी कि वसा का इमल्सीकरण करता है, उसे तोड़ के ट्राइग्लिसराइड डाइग्लिसराइड में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, चलिए अगला बताइए, अगला आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बताइए वो कौन सा विटामिन है जो हमारे खाने में नहीं पाया जाता है। Very good evening Anand Mohan. ऐसा कौन सा विटामिन है जो हमारे खाने के अंदर पाया नहीं जाता है? चलिए, तो कौन सा विटामिन है? उसका नाम फाइलोक्विनोन है। उसका नाम क्या है? उसका नाम फाइनो, फाइलोक्विनोन है। चलिए तब तक, चलिए तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर होगा विटामिन डी, जिसे कैल्सीफेरॉल भी बोला जाता है, जिसे कैल्सीफेरॉल भी कहते हैं, या फिर अब आपको नाम से ही पता चल जाएगा, इसे सनशाइन विटामिन भी बोला जाता है। इसे और क्या कहा जाता है? इसे सनशाइन विटामिन भी बोला जाता है क्योंकि ये आपको सूर्य की किरणों से मिलता है। आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, लड़कियों के मेकअप में बताया जाता है खूब सारी पोत पोत के सनस्क्रीन लगाओ, लड़के भी लगाते हैं, फ़र्क इतना है लड़कियां सामने सामने लगाती हैं, लड़के छुप के <laughs> लगाते हैं। पर सनस्क्रीन का सबसे ज़्यादा डिसएडवांटेज ये है कि वो रेडिएशंस को अंदर घुसने ही नहीं देती, तो आपके शरीर में विटामिन डी को भी नहीं बनने देती हैं। शरीर पर सनस्क्रीन लगा लो, उसके बाद कपड़ा बांध लो, हाथ में ग्लव्स पहन लो, पैर में जूते पहन लो कि जी काले नहीं पड़ेंगे। अजी काले भी नहीं पड़ोगे, लेकिन कमी तो हो जाएगी विटामिन डी की, ठीक है। तो विटामिन डी आपको सूर्य की किरणों से ही मिलता है, इसीलिए इसे सनशाइन विटामिन भी बोला जाता है। और यहाँ पे एक बात जो बहुत ही इंपॉर्टेंट याद रखने वाली बात है वो ये है कि विटामिन डी एकमात्र ऐसा विटामिन है, विटामिन डी एकमात्र ऐसा विटामिन है जो कि हार्मोन की तरह कार्य करता है। विटामिन डी एकमात्र ऐसा विटामिन है जो किसकी तरह कार्य करता है, जो कि हार्मोन की तरह काम करता है। एक क्वेश्चन जो बार बार आपसे पूछा जाता है यहाँ पे, वो ये पूछा जाता है कि बताइए वो कौन सा विटामिन है जिसके अंदर कोबाल्ट पाया जाता है, जिसके अंदर क्या पाया जाता है, कोबाल्ट पाया जाता है। तो वो कौन सा हो जाएगा आपका विटामिन बी ट्वेल्व, जिसे साइनोकोबाल्मिन भी बोलते हैं, जिसको साइनोकोबाल्मिन भी बोला जाता है। और कोबाल्मिन इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसके अंदर कोबाल्ट पाया जाता है, तो इसे जरूर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। आपसे पूछा जा रहा है बताइए हमारे शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है। हालांकि हमारे शरीर का सबसे बड़ा अंग जो है वो कौन सा है, वो है आपकी स्किन यानी कि त्वचा। पर यहाँ पे त्वचा तो ऑप्शन में दिया ही नहीं हुआ है, यहाँ पे त्वचा आपको ऑप्शन में दिया ही नहीं है। तो अब आप लोगों को बताना है कि तो फिर कौन सा है।
मेरे जिगर का छल्ला तू मेरी जान वे, तेरे ऊपर मैं कर दूं सब कुछ कुर्बान। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ये लार्जेस्ट ग्लैंड है, ये आपकी बॉडी का सबसे बड़ा अंग नहीं है, ऑर्गन नहीं है, ये आपके शरीर का क्या है? ये आपके शरीर का सबसे बड़ा ग्लैंड है। और करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? लिवर हो जाएगा, क्योंकि इसका वेट कितना है? 1.5 केजी है। इसका वेट कितना है? 1.5 केजी है। और अगर पूछा जाएगा कि इसमें, और अगर आपसे पूछा जाएगा कि इसकी स्टडी को क्या कहा जाता है, तो लिवर की स्टडी को हम कहते हैं हिपैटोलॉजी। लिवर की स्टडी को क्या कहा जाता है? लिवर की स्टडी को कहा जाता है हिपैटोलॉजी। ठीक है, हम्म <laughs> चलिए अगला देखिए, कॉमन कोल्ड, सर्दी जुकाम बुखार किस कारण से होता है? आम सर्दी क्यों होती है? बैक्टीरिया की वजह से, जीवाणु की वजह से, फंगस की वजह से, कवक की वजह से, वायरस की वजह से या प्रोटोजोआ की वजह से? बताइए किसकी वजह से होती है। और अगर आप बताएंगे तो उसका नाम भी बताइए, नाम भी बताइए। रघुवंशी अभी उसी पे ही चल रहे हैं, हिपैटोलॉजी पे ही। कौन सा वायरस? सब लोग वायरस तो बता रहे हैं, सवाल ये है कौन सा वायरस। गौर से देखिए इस वायरस को, यही वायरस आपके शरीर में बहुत सारा, बहुत सारा, बहुत ही ज़्यादा वाला जुकाम लेके आता है, बुखार लेके आता है और आपको बीमार कर देता है। सवाल ये है कौन सा है ये वायरस, कहाँ से आता है ये वायरस, कौन लोग हैं जो इस वायरस को लेके आते हैं? तो ये है राइनो वायरस। कौन सा वायरस है ये? राइनो वायरस। ठीक है, ये एक वायरल डिजीज है जो कि राइनो वायरस की वजह से होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। आप लोगों का अगला सवाल कह रहा है मेनिंजाइटिस। तो क्या करूं मैम, कमेंट नहीं जा रहा है। कमेंट तो जा रहा है पर इतना वो नहीं लग रहा कि पढ़ के सुनाया जाए। ठीक है, राम राम बीरू कुमार। आपसे पूछा जा रहा है मेनिंजाइटिस आपकी जब ये बीमारी होती है धीरे धीरे इसमें मेमोरी लॉस होने लगता है। मेनिंजाइटिस क्या होता है, धीरे धीरे आपका मेमोरी लॉस हो जाता है। पहले आप सामान रख के भूलना चालू कर देंगे, धीरे धीरे आप इंसान को भूलना चालू कर देंगे। कभी कभी ऐसा होगा कि पुरानी थोड़ी देर, थोड़ी थोड़ी देर के लिए आप कुछ चीज़ें भूल जाएंगे, पर फिर आपको बाद में याद आ जाएगी और टाइम के साथ साथ आपको परमानेंट आपका ब्रेन वो मेमोरी लॉस हो जाएगा। ठीक है, मेमोरी लॉस हो जाएगा। सहज योग फिटनेस सेंटर, बाप रे नाम है सहज योग फिटनेस सेंटर और जवाब दे रहे हैं हार्ट। मेनिंजाइटिस में हार्ट खराब होता है। सर फोड़ लो या तो अपना या मेरा। करेक्ट आंसर क्या होगा? हार्ट। सॉरी देखो वो मेरा ही फोड़ दो अब तो। करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? ब्रेन यानी कि मस्तिष्क। इसमें धीरे धीरे आपका मेमोरी लॉस हो जाता है, आपको चीजें याद नहीं रहती हैं। अगला बताइए, number of teeth which are replaced in man. कहने का मतलब ये है कि हमारे दूध के दांत झड़ के फिर उनकी जगह पे परमानेंट दांत आते हैं। तो पूछा ये जा रहा है कि बताइए आपके मुंह में कितने दूध के दांत आते हैं। आपसे पूछा ये जा रहा है कि बताइए आपके मुंह में कितने दूध के दांत आते हैं, कितनी साल की उम्र तक आते हैं ये बता सकते हैं आप? कितनी साल की उम्र तक आपके दूध के दांत आके झड़ जाते हैं और उनकी जगह पे परमानेंट टीथ उनकी जगह ले लेते हैं। चलो ये तो हमें पता चल गया बीस दांत होते हैं, ये तो हमें पता चल गया कि इनकी संख्या कितनी होती है, बीस होती है। दूध के दांत कितने आते हैं आपके? बीस आते हैं और आठ साल की उम्र तक। नेहा आठ साल की उम्र तक। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा आपको ऑप्शन नंबर बी यानी कि बीस। देखिए दांतों के बारे में, आपके एक ह्यूमन एडल्ट के अंदर जो टोटल दांतों की संख्या है वो कितनी है? वो है बत्तीस। और आठ साल की उम्र तक कितने दांत आते हैं आपके मुंह में? बीस दांत आते हैं। ठीक है, इनका एक डेंटल फॉर्मूला भी होता है, इनका एक डेंटल फॉर्मूला होता है और इनका डेंटल फॉर्मूला होता है टू वन टू थ्री। इनका डेंटल फॉर्मूला क्या होता है? Two one two three. Two one two three का मतलब क्या होता है? दांतों को चार अलग अलग भागों में बांटा गया, यानी कि चार अलग अलग टाइप के आपके दांत होते हैं और वो क्या होते हैं? इंसीजर्स, कैनाइन, प्रीमोलर्स और मोलर्स। ये डेंटल फॉर्मूला क्या है? ये आपके दांतों को इस तरीके से बांट दिया गया है। सबसे पहले अगर आप देखेंगे, सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो किसी भी खाने को काटने के लिए, किसी भी खाने को बाइट करने के लिए, आगे से अमरूद को इस तरीके से काटने के लिए आपके मुंह के आधे हिस्से में यहाँ पे, यहाँ पे दो दांत होते हैं जिन्हें बोला जाता है इंसिजर्स। ये कितने हैं? ये है दो। ये जो फॉर्मूला लिखा गया है ना, ये ऊपर के हिस्से में भी आधा बताया जा रहा है, क्योंकि जैसे आधे दांत आपके इस साइड हैं ऐसे ही आधे दांत आपके इस साइड हैं। तो बीच से अगर आप देखोगे तो साइड के जो दो दांत हैं, साइड के जो दो दांत हैं इन्हें कहा जाता है इंसिजर्स। आधे हिस्से में दो हैं और टोटल मिला के कितने हो जाएंगे ऊपरी हिस्से में? चार। दो इस तरफ है, दो इस तरफ है। उसके बाद यहाँ पे आप ये एक नोकीला सा देखेंगे, यहाँ पे आप ये एक नोकीला सा दांत देखेंगे, एक ही होता है ये, जिसे कहा जाता है कैनाइन। जिसे क्या कहा जाता है? कैनाइन। यही कैनाइन है जो कुत्तों के अंदर या हाथी के अंदर जो लंबा सा दांत होता है वो यही कैनाइन होता है। वो क्या होता है? वो यही कैनाइन होता है।
वो क्या होता है? वो कैनाइन होता है, ठीक है। देखिए अलग अलग बुक्स के अंदर अगर बुक्स की आप बात करें तो मैं आपको जितना भी डाटा देती हूँ ना तो मैं आप लोगों को किसी घटना चक्र का बता रही हूँ, ना मैं आपको ल्यूसेंट की किताब से बता रही हूँ। मैं आप लोगों को जो भी डाटा देती हूँ वो कम्प्लीटली एनसीईआरटी से होता है, वो कम्प्लीटली एनसीईआरटी से होता है। तो मेरा डाटा आप एनसीईआरटी से मैच कर सकते हो, ठीक है। अगर किसी और टीचर ने कहा है, किसी इंस्टीट्यूशन की बुक या किताब है या किसी और पब्लिकेशन की किताब है, तो फिर मेरा डाटा उससे मैच नहीं होगा, क्योंकि मेरा डाटा कम्प्लीटली आपके एनसीईआरटी बेस्ड होता है। एनीवेज वापस आते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपके, यहाँ से फिर आपके जबड़े चालू हो जाते हैं। यहाँ पे आपके दो छोटे-छोटे जबड़े हैं जिन्हें बोला जाता है प्री मोलर्स, जिन्हें आप क्या बोल देते हैं, प्री मोलर्स, ठीक है। और फिर पीछे आप लोगों के तीन बड़े-बड़े जबड़े होते हैं जिन्हें बोला जाता है मोलर्स, जिन्हें क्या बोला जाता है, मोलर्स। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये दो थे, ये तीन थे। तो आप देख सकते हैं टोटल फिर कितने हो गए यहाँ पे, दो तीन चार पाँच छः सात, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आधे हिस्से में आठ है यहाँ पे, तो इस वाले हिस्से में भी कितने हो जाएंगे, आठ, और आठ और आठ कितने हो गए, यानी कि आपके पूरे मुंह में ऊपर के हिस्से में कितने दांत होते हैं, सोलह, और सोलह दांत अगर ऊपर हैं तो सोलह ही कहाँ होंगे, नीचे होंगे, यानी कि आपके मुंह में कुल दांतों की संख्या कितनी है, कुल दांतों की संख्या कितनी है आपकी, बत्तीस है। लेकिन सबके मुंह में पूरे बत्तीस दांत नहीं आते हैं, क्योंकि जो आपका थर्ड मोलर टूथ होता है, जिसे विजडम टूथ भी कहा जाता है, वो क्या है, वो पिचहत्तर परसेंट लोगों में तो आता ही नहीं है। वो पिचहत्तर परसेंट लोगों में वो दाढ़ निकलती नहीं, जब निकलती है तो बड़ा कष्टदायी होती है, बहुत मुश्किल से निकलती है, पर पिचहत्तर परसेंट लोग ऐसे होते हैं जिनमें ये निकलती ही नहीं है। अब जिन्हें मैं इंसीजर्स कह रही थी उसे हिंदी में कृंतक कहा जाता है। ये बेसिकली खाने को काटने के लिए होते हैं, ये बेसिकली इनका काम क्या है, ये खाने को काटने के काम आते हैं। फिर हम बात करते हैं कैनाइंस की, यानी कि रदनक की। ये बहुत ही नुकीले और धारदार होते हैं, ये उनको फाड़ने के काम आते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आपके प्रीमोलर्स और मोलर्स हैं, यानी कि चर्वणक हैं, जो कि खाने को पीस के पेस्ट बना के और आपके खाने लार के साथ मिलाने में काम आते हैं, ठीक है। चलिए, इस खाने के ऊपर एक बहुत ही सफ़ेद रंग की, हमारे दांत जो हैं ये सफ़ेद सफ़ेद दिख रहे हैं क्योंकि इनके ऊपर कैल्शियम फॉस्फेट की एक लेयर है, और उस कैल्शियम फॉस्फेट की लेयर को क्या कहा जाता है, उसे आप कह देते हैं इनेमल, जो कि आपके पूरे शरीर के सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस है, ठीक है। आज हम ट्वेंटी क्वेश्चन ही कर पाएंगे। अगला आप लोगों से पूछा जा रहा है which of the following is used for wrapping fractured bones. टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने के लिए इनमें से किसका इस्तेमाल करते हैं आप? वाइट सीमेंट का, वाइट लेड का, जिंक ऑक्साइड का या पीओपी का?
जल्दी से बताइए। सबसे पहले नेहा ने जवाब दिया है C S O four dot, हाँ, और ये किससे बनता है? ये जिप्सम से बनता है, जिप्सम से बनता है। जिप्सम का फॉर्मूला होता है C S O four dot twenty four dot two H two O, और पी ओ पी का फॉर्मूला होता है C S O four dot half H two O, dot half H two O. और ये क्या होता है? ये पी ओ पी होता है। किससे बनता है? जिप्सम से बनता है। आज का आखिरी सवाल आपसे कह रहा है, आखिरी कोई अच्छा सा सवाल पूछते हैं। टॉलेस्ट प्लांट कौन सा है? देखो ये इतना लंबा होता है। फोटो क्यों नहीं आई है आज? हम्म, बताइए न्यूटन की गति के कौन से नियम में बल को परिभाषित किया गया है? न्यूटन की गति के नियम में कौन से नियम में बल को परिभाषित किया गया है? नमस्ते Vedant, very good evening Shweta. जल्दी से बताइए न्यूटन की गति के कौन से नियम में बल की परिभाषा दी गई है, यानी कि which of the following laws of Newton defines force. तो अगर बात की जाएगी बल को परिभाषित किया गया है तो आप बता देंगे बल की परिभाषा पहले नियम में दी है, और अगर उसके परिणाम परिमाण की बात की जाएगी यानी कि उसके मैग्नीट्यूड की बात की जाएगी तो मैग्नीट्यूड जो है उसका परिमाण जो है वो किस में दिया गया है, वो उसके दूसरे नियम में दिया गया है, ठीक है। और तीसरे में क्रिया प्रतिक्रिया के बारे में बात की गई है, यानी कि एक्शन रिएक्शन के बारे में बात की गई है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Newton's first law of motion, यानी कि option number B, option number B. चलिए, तो आज की क्लास के अंदर हमने इतना ही किया। कल वापस से मिलेंगे सेम टाइम सेम जगह अगले दिन, फिर मैं जानी जाके छत पे खड़ी है ना। तो कल वापस से आप लोगों की शाम छः बजे इसी तरीके से एक पी वाई क्यूज़ का अगला सेशन होगा। आप अपने एग्जाम से पहले जितने ज़्यादा से ज़्यादा साइंस के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेंगे आप लोगों के लिए उतना अच्छा होगा। आप लोगों को पता लगेगा कि आने वाले टाइम में इन्हीं में से क्वेश्चंस आप लोगों के एग्जाम में रिपीट हुए हैं, क्योंकि ये क्वेश्चंस वही हैं जो बार-बार एग्जाम के अंदर रिपीट होते हैं, ठीक है। चलिए, तो कल मिलेंगे सेम टाइम पे। Thank you so much, all the very very best. जितनी तैयारी हो गई है उसी को बार-बार पढ़ते रहिए, नया कुछ भी मत उठाइएगा। अब वो समय नहीं है कि आप कुछ नया पढ़ें। एक पेपर को सबसे अच्छा करने का तरीका और बेस्ट रिजल्ट लाने का एक ही उसका मूल मंत्र है और वो है रिवीजन, रिवीजन, रिवीजन। तो जितनी ज़्यादा रिवीजन कर सकते हैं, 23 तारीख को जिनका भी सीजीएल मेंस का पेपर है, ज़्यादा से ज़्यादा सीजीएल करिए और ज़्यादा से ज़्यादा सही क्वेश्चंस एग्जाम में करके आइएगा, ठीक है। तब तक के लिए कल आप लोगों से फिर से मुलाकात होगी। फिलहाल के लिए अलविदा लेना चाहूँगी। मैं आप शालिनी, आपके अपनी साइंस फैकल्टी Bihar Adda247 से आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। Thank you.